नमस्कार मित्रों, आप सभी का हर्द एक स्वागत है हमारी चैनल पर उसे देखा जाए तो आप लोगोंने विजय मालिया का नाम जरूर सुना होगा लेकिन आज हम आप लोगों को विजय मालिया के बारे में साथ ऐसे रोचकत त्य बताने जा रहे हैं जिनके बारे में शायद आप नहीं जानते होंगे अगर आप जानना चाहते हैं तो बने देए न अंतक हमारी वीडियो के साथ लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले नीचे दियेगा अपको बता दें मालिया बड़े समय से टेक्नोलिजी के फ्रेमी रहे हैं और वे ब्लाक बेरी के बहुत ज्यादा आदी है नवींतन तकनीक के बारे में सब को जानना और उन्हें अपने हाथ में लेकर देखना काफी पसंद था वे अपने घर से निकलने से पहले अपना ब्लाक बेरी फोन अबश्य लेकर निकलते थे चाहे फिर उन्हें आधे रास्ते से ही वापस क्यों ना आना पड़े आपको शायद मालूम नहीं होगा कि मालिया एक प्रतिभाशाली व्यक्तेत्व के इंसान है मालिया एक साधारा प्रवा बंगाली, कनर, हिंदी, कौंकनी, गुजराती, अंग्रेजी और फ्रेंच में बात कर सकते हैं और एक और आश्यर इजनक पहलू हम आपको बताना चाहते हैं कि वो करनाटक के मूलनिवासी हैं लेकिन उन्होंने कोलगता में अपना प्रारंभिक जीवन व्यतीत किया क्या आप जानते हैं आपने मालिया को हमेशा लड़कियों के बीच घिरे रहते हुए देखा होगा इसी के चलते 2004 में उन्होंने लंदन में कॉक्षिन में टीपू सुल्तान की तलवार एक करोड़ 66,076,025 रुपए में खरीदी थी और 2009 में नियॉयोक की निलामी में महत्मा गांधी के सामानों को 1.8 मिलियन अमेरिकी डॉलर में खरीदा था 2010 में उन्हें Entrepreneur of the Year का खिताब भी दिया गया था आपको बता दें मालिया एक खेल प्रेमी भी रह चुके हैं आज से पहले आपको किसी ने नहीं बताया होगा कि मालिया हमेशा स्कूल और कॉलेज के दिनों से मिघाविच हात रहे हैं उन्होंने कोलकेता के सेंट जेवियोस कॉलेज में अध्यान किया हलंकि वो अपने पिता विट्टल मालिया की कंपणी में इंटरूर्शिप के लिए जाया करते थे और कार्याले के लिए साइकल का इस्तेमाल क्या करते थे क्या आपको मालूम है कि स्थन 1906 में उन्होंने एर होस्टेस समीरा तैबजी से शादी की सिधार्थ मालिया समीरा के बेटे हैं विजय और समीरा में जल्दी ही तलाख हो गया उसके बाद मालिया ने पडोस में रहने वाली रेखा से शादी की जो तलाख शुदा और दो बच्चों की मा थी और आपको बता दे मालिया और रेखा की दो बेटिया हैं तो ये थी विजय मालिया के बारे में कुछ ऐसी बातें जिसे आप 100% नहीं जानते होंगे हाँ तो दोस्तों आपको ए वीडियो कैसी लगी है आप अपनी राय हमें नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर दीजेगा इससे हमें काफी प्रेडना मिलती है वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शियर करना न भूलें तो चलिए आगे फिर मिलते हैं एक नए और इंट्रेस्टिंग टॉपिक के साथ धन्यवाद